इस वक्त की बड़ी और सबसे एहम खबर हाइदराबाद से जहां तलंगाना दुशकरम के चारो आरोपियों को पुलिस ने एंकाउंटर कर दिया है शमशामबाद के DCP प्रकाश रेड़ी के मताबिक पुलिस आरोपियों को लेकर उस ओवर ब्रिज पर पहुंची थी जहां उन्होंने डॉक्टर को कैरेसिन डाल कर जलाया था पूशनाच और घटना को रीक्रियेट करने के दोरान आरोपियों के हतियार छुडा कर भागने लगे उन्होंने पुलिस करमियों पर फाइरिंग की आतमरक्षा में पुलिस ने जवाबी फाइरिंग की जिसमें चारो आरोपी मारे गए साइपराबाद पुलिस कमिशनर वी सी सजनर ने बताया कि चारो आरोपी शुकरवार तड़के तीन से छे बजे के बेच शाद नगर सित चतन पली में एंकाउंटर में मारे गए एक वरिश पुलिस अफसर ने कहा कि घटना में दो पुलिस कर्मी भी घायल हुए है वही एंकाउंटर की खबर मिलने के बाद पीडित के पिता ने कहा कि हमारी बच्ची को मरे हुए दस दिन हो गए तलंगाना सरकार पुलिस और जो लोग मेरे साथ खड़े थे उन्हें बधाई मुझे लगता है कि पुलिस ने काफी अच्छा काम किया अगर अपराधी भाग जाते तो सवाल उठता कि पुलिस ने उन्हें कैसे भागने दिया उन्हें दुबारा पकड़ना भी शायद मुश्किल होता अगर उन्हें दुबारा पकड़ भी लिया जाता तो आगे सजा देने की कारवाई में काफी समय लग जाता वहीं पेडिता की बहन ने कहा कि आरोपी एंकाउंटर में मारे गए मैं इससे काफी ज़्यादा खुश हूँ यह एक उधारन होगा उमीद है कि आगे से ऐसा कुछ नहीं होगा मैं पुलिस और तेलंगाना सरकार को शुक्रिया कहना चाहती हूँ पुलिस ने जिस जगा चारो आरोपियों का एंकाउंटर किया वहाँ भारी भीर जुड़ गए पुलिस कर्मी और कमिशनर सजनार जब घटना सल का मुआयना करने पहुंचे तो लोगों ने DCP, ACP जिन्दाबाद और भारत माता की जैके नारे लगाए गए साथ इसानिये लोगों ने पुलिस वालों पर फूल भी बढ़ साए तलंगाना की कानून मंत्रिये इंद्रा करन रेडी ने एक न्यूस चैनल से कहा कि भवान ने कानून से पहले सज़ा दे दी आरोपियों को उनके साथ जो हुआ उससे पूरा हिंदुस्तान काफी हद तक खुश है टीवी में आमने देखा कि आरोपिय पुलिस के हत्यार लेकर भागने की कोशिश कर रहे थे जो हुआ अच्छा हुआ हैधराबाद में 27 नवंबर को टू विलर का टायर पंचर होने के बाद एक टोल प्लाजा के पास इंतजार कर रही 26 वर्षय वेटरनरी डॉक्टर की दुश करम के बाद हत्या कर दी गई थी डॉक्टर का जला हुआ श्राव अगले दिन सुभा मिला था पुलिस ने इस मामले में 4 आरोपियों को गिरफतार किया था इनके नाम मुहमद आरीफ, जोलू शीवा, जोलू नवीन और चिंता कुटा, चनाक केश वुलू थे आरीफ की उमर लगभग 26 साल थी जबकि बाकी आरोपियों की उमर 20 साल बताई गई है ये सबी ट्रक ड्राइवर और क्लीनर थे जिनोंने शराब पीने के बाद लगभग 7 घंटे तक डॉक्टर के साथ दरिंदगी की थी इसके बाद पीडित को शादनगर के बाहरी इलाके में जला दिया गया था चारो आरोपियों को अदालत में 14 दिन की न्याई की इरासत में भीजा गया था हैगराबाद गैंगरेप और हत्या के मामले में जिस तरह से तिलंगारा पुलिस ने चारो आरोपियों को एंकाउंटर में मोत के घाट उतारा है उसके बाग से पुलिस की कारवाई पर सवालिया निशान लगने लगे हैं सुप्रेम कोट की वकील व्रिंदा ग्रोवर ने कहा है कि तिलंगारा पुलिस पर मुकादमा दर्श किया जाना चाहिए यही नहीं इस पूरे मामले की सफतन्तर न्याईक जांच भी करवानी जानी चाहिए उन्होंने कहा कि किसी भी गटना में पुलिस एंकाउंटर करना गलत है राश्ट्रे महिला आयोग की अध्यक श्रेखा शर्मा ने कहा कि किसी भी मामले में एंकाउंटर करना ठीक नहीं है उन्होंने कहा कि पुलिस दावा कर रही है कि आरोपी पुलिस की बंदूग छीन कर भागने के फिराख में थे ऐसे में शायद उनका फैसला सही रहा होगा हमारी मांग है कि इस तरह के मामले में आरोपियों को फांसी की सजा दी जाए लेकिन कानूनी प्रक्रिया के तहत उन्हें सजा मिले उन्नाव रेप मामले में बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो मायावती ने उत्रपरदेश पुलिस को हैदराबाद पुलिस से प्रेड़ना लेने की नसिहत दी है वोई मायावती ने हैदराबाद गैंग रेप मामले में चारो आरोपियों के पुलिस एंकाउंटर में मारे जाने पर कहा कि इससे बलातकारियों के मन में डर पैदा होगा उन्होंने कहा कि हैदराबाद पुलिस की तरह ही उत्रपरदेश पुलिस को 20 तक अडम उठाने चाहिए तब ही बढ़ती रेप की घटनाएं रुख सकेंगी तलंगारा की राजदानी हैदराबाद में महिला वेटरनरी डॉक्टर से गैंगरेप के बाद हत्या और फिर लाश को जला देने की घटना के बाद लोग किस कदर गुस्ते में थे इसका मंजर एंकाउंटर वाले जगा पर देखने को मिला ऐसा लग रहा था कि लोगों ने चारो आरूपियों की एंकाउंटर के बाद राहत की सांस ली हो लोग इतने ज़्यादा खुश थे कि वो पुलिस वालों पर फूल बरसाने लगे साथ ही हर तरफ लोग पुलिस वालों की तारीफ में जैहों के नारे लगा रहे थे वहीं कुछ लोगों ने पुलिस वालों की तारीफ करते हुए मिठाईयां भी बांडी जबकि महिलाओं ने घटना सल पर मौझूद पुलिस कर्मियों को राकी बांडी इससे सैयोग ही कहा जाएगा कि ये सभी आरोपी पुलिस एंकाउंटर में ठीक उसी जगा मारे गए जहां दस दिन पहले इन सबने गैंग रेप को अनजाम दिया था शुकरवार सुबा करीब साड़े तीन बज़े ये एंकाउंटर हुआ सुबह जब लोगों को पता चला तो पूरा शहर यहां उमड़ पड़ा पुलिस की टीम एंकाउंटर वाले जगा पर जांच कर रही थी और पुल पर हजारों लोग खड़े हुए थे इस एंकाउंटर को देख कर लोग इतने ज़्यादा खुश से कि वो पुलिस वालों पर गुलाब की पंखुणियां बढ़साने लगे और जै होके नारे लगाने लगे देश में रेप के मामलों में आरोपियों को सजा देने में कितनी देरी होती है इससे हर कोई वाकित है दिल्ली में निर्भया कान को साथ साल बीद गए है लेकिन आरोपियों को अभी तक पांसी की सजा नहीं मिली है जाहिर है कि हैदराबाद में महिला वेटरनरी डॉक्टर से गैंग्रेप के बाद हत्या और फिर लाश को जला देने की घटना के बाद देश भर में लोगों का गुस्सा फूट पड़ा लोगों को लगा शायद इस केस में भी आरोपियों को सजा मिलने में सालू लग जाएंगे हाला कि एनकाउंचर में आरोपियों को मार गिराए जाने के बाद लोगों ने राहत की सांस ली है लेकिन क्या आप जानते हैं कि ऐसी ही घटना हैदराबाद में 11 साल पहले भी हुई थी और तब आज के पुलिस कमिशनर सीपी सजनार वहाँ पुलिस सुक्रिडेंडन थे ये घटना लगबग साल 2008 की है जहां आनरा परदेश के वरंगल में तीन आरोपी पुलिस की हिरासत में थे इन तीनों पर इंजिनेरिंग कॉलिज की दो चात्राओं पर एसेट फैंकने का आरोप था पुलिस यहां भी घटना के सीन को रीक्रियेट करना चाती थी उन्हें भी घटना सल पर ले जाया गया यहां से तीनों आरोपी पुलिस वालों पर एसेट फैंक कर भागने की फिराक में थे तबी पुलिस ने इन पर गोलियां बरसा दी घटना सल पर ही तीनों आरोपियों की मोके पर ही मोथ हो गई उस वक्त यहां के S.P.C.P. सचनार ही थे उन्होंने पूरी घटना के बारे में मीडिया को बताया था और कहा था कि इन तीनों ने अपना गुना कबूल कर लिया था लहाजा पुलिस इस घटना को समझने के लिए घटना सल पर गई और एंकाउंटर हो गया कहा जा रहा है कि इस घटना के बाद हैदराबाद में महिलाओं पर एसेट फैंकने की घटनाएं काफी कम हो गई आज एक बर फिर से 11 साल बाद हैदराबाद मेंस इनकाउंचर ने लोगों को पुरानी घटना की याद दिला दी है शुकरवार की सुबा भी कुछ ऐसा ही हुआ तलंगाना पुलिस के मुताविक सभी आरोपियों को सुबा घटना सल पर ले जाये गया था जहां पर पूरी घटना को रीक्रियेशन किया जाना था इसी दोरान आरोपियों की गिरफ्त से भागने की कोशिश करने लगे पुलिस ने सभी आरोपियों को रुंकने के लिए कहा लेकिन वे है भागते रहे बाद में पुलिस को गोली चलानी पड़ी और सभी चारोई आरोपियों की मूखे पर ही मोथ होगे पूरे देश में उसकी बज़े से लोक बहुत खुशी जाहिर कर रहे हैं लेकिन ये भी चिंता का विशह है कि जिस तरह से लोगों का पूरे क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम से और इन्वेस्टिगेटिव एजनसी से भरोसा उठ गया है तो हम सब लोगों को पूरे देश को और समाज को मिलके इस बारे में चिंतन करना पड़ेगा और सभी सरकारों को मिलके इस पे तुरंट एक्शन लेना पड़ेगा कि किस तरह से प्रिमिनल जस्टिस सिस्टम को भी और इन्वेस्टिगेटिव एजनसी के सिस्टम को भी दुरुस्त किया है मैं भी इस बात से दुखी हूँ कि उनको साथ साल हो गए और अभी जब हमारे पास फाइल आई थी हमने तो 24 घंटे के अंदर उसको तुरंट उनकी मर्सी पेटिशन को रिजेक्ट करके भेज़ दिया था और मैं अब उमीद करता हूँ कि राश्ट्रपती जी भी उनसे भी मैं अपील करता हूँ राश्ट्रपती जी से कि वो निर्भ्या के दोशियों को मर्सी पेटिशन को खारिज कर दें और तुरंट उनको फासी के फंदे तक पहुंचाया जाए कि बहुत भयाना को आए है इस देश के लिए क्योंकि आप कानून को अपने हाथ में नहीं ले सकता है कानून में वैसे भी उनको फासी मिलती अगर आप उनसे पहले ही उनको बंदुकों से मार दोगे तो फिर फाइदा क्या है अदालत के फाइदा क्या है पुलीस की ऐसी भी व्याख्या करें लेकिन मैं मानता हूं कि जो इस तरह के अपराधी होते हैं कलंक होते हैं जिनसे पुरा देश धर्म संस्कृती वदनाम होती है उनके साथ और जो आतंकवादी उनके साथ तो ओंदा स्पोर्ट हमारी पुलीस को अर्दसेनिक बलों को और सेना को ऐस गटनाओं में संदे है नजर आता है उन गटनाओं को हमें आगे कोट में ले जाना चाहिए उसके उपर जो भी कानूनी प्रक्रिया है उसमें एविडेंस हैं उसके आधार पर कानूनी जो प्रक्रिया उसका रास्ता अपनाना चाहिए लेकिन जो इस तरह के खुंखार एक रहे के अपराधी है और जो चरित्रहीन है और जो आतंकवादियादी घटनाएं करते हैं उनके साथ तो ओंदा स्पोर्ट ऐसे ही नहीं होना जाए रही बात इन घटनाओं की पुन्रावृत्ति ना हो इसके लिए माता अपिता अर्थात परिवार समाज और सरकार को मिल करके ऐसे एक दिव्य संस्कारों का वातवन देश में बनाना पड़ेगा जिससे की इस तरह की घटनाओं से देश को सर्मसार ना होना पड़े देश को बदनामी न जहिनने पड़े क्योंकि यदि माता पिता अपने बचों को संस्कार नहीं देंगे यदि समाज जो है पवित्रता को सचरित्रता को महिमा मंडित नहीं करेगा और सरकार शिक्षा से लेकर के हमारे जितने भी संस्थान है जो भी समाज की ववस्था है सिस्टम है उसने हम सचरित्रता और पवित्रता को महिमा मंडित नहीं करेंगे तो इस तरह की दुर घटना उनके उपर रोक नहीं लगेगी सब्सक्राइब करें भरने बाद